हेलो एवरिवन वेल्कम टो रेंकर जयी दिस इस जमू लिजा एडियर स्टुडेंट्स अभी हम लोग फिजिक्स में टॉपिक मेनिया सीरीज में आज डिसकस करने वाले हैं मौविंग कोल गल्लोमीटर के बारे में तो टॉपिक मेनिया सीरीज में आप सबका स्वागत है जहा तो जआ आज हम लोग लोग डेटेल में डिसक्ट करेंगे, मुविंग ग्ला만 मिटर के बारे में और इस पे बेस्ट कुछ एक्जमपलस करेंगे, जो कि Jamin में पूछे गए हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मुविंग ग्ला만 मिटर को सबसे पहले हम लोग यह देखें कि moving coil galanometer क्या है इसको कैसे बनाय जाता है और यह किस तरह से काम करता है इसका working principle क्या है तो अगर हम लोग moving coil galanometer की बात करें तो सबसे पहले हमें यह ध्यान देना है कि moving coil galanometer के construction में क्या-क्या चीजें important है तो moving coil galanometer में क्या यहाँ पर एक cylindrical core लेते हैं इस तरह से एक cylindrical core होगा इस cylindrical core के उपर कुछ number of turns हम लोग ऐसे current के लिए कुछ number of loops या turns हम लोग इस पर wind कर देते हैं कि इस तरह से कि इस तरह से सिलिंड्रिकल कोर के उपर हमने एक कोयल की winding कर दी है अब यह जो cylindrical core के उपर wire की winding हुई है इस पूरे setup को हम लोग एक magnetic field के अंदर रखते हैं वो magnetic field कुछ इस तरह से होगा इस तरह से इस तरह से इस तरह से तो यहां पर यह दो मैगनेट्स हैं इसके बीच में एक सिलिंड्रिकल कोर रखा हुआ है इसके उपर वायर्स की winding है और अब इसमें क्या जैसे वायर्स की winding है तो यहां पर इसमें जो क्वायल है इस पर हम लोग करेंट को फ्लो करा सकते हैं करेंट को फ्लो कराते हैं तो यह जो इसमें नंबर यह जो क्वायल है यह एक magnetic moment के जैसे behave करने लगता है तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं कि एक बार magnetic moment क्या है तो जैसे कोई current carrying loop है उस loop में कोई current I का flow हो रहा है और उसका area है A तो magnetic moment हम लोग लिखते हैं I into loop का area A suppose करिए कि जो हमने loop लिया है उसमें एक loop नहीं है कुछ N number of turns है तो अगर हम लोग number of turns को भी इसमें consider कर लें suppose करिए कि number of turns है capital N तो जो नया magnetic moment हमें मिलेगा उसकी value क्या हो जाएगी N times हो जाएगी magnetic moment mu बराबर N I A तो magnetic moment जो हमने loop यहाँ consider किया अगर इस loop में number of turns N है उसका cross sectional area है I sorry A और इसमें कोई current flow कर रहा है I तो इसका magnetic moment हमें मिल जाएगा N I A के बराबर अब यहाँ पर जो हमने magnets लगा रखा है यह एक magnetic field provide करेगा जिसको हम लोग magnitude में B लिखेंगे लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग ध्यान देंगे कि यह जो magnetic field होता है वो radial magnetic field होता है इस बात का ध्यान रखिए radial magnetic field radial magnetic field जो यहाँ पर बनता है उसकी वज़े से magnetic field से लूप पर आने और और टॉर्क independent हो जाता है थीटा के इससे क्या है इससे जो टॉर्क मिलेगा टॉर्क अन लूप टॉर्क अन लूप दॉटो magnetic field बिकम्स इंडिपेंडेंट अफ थीटा तो magnetic field की वज़े से लूप पर जो भी आने वाला टॉर्क है वो इंडिपेंडेंट हो जाता है थीटा के यहाँ तक क्लियर होना चाहिए सबको अब हम लोग एक बार यह देखें कि magnetic field है यह लूप है इसमें हमने current को flow करा दिया और इसने घूमना शुरू कर दिया तो जब यह घूमना शुरू करेगा तो इसको घूमने से रोकने के लिए भी एक हमें कोई ने कोई सेट अप यहाँ पर लाना होगा तो इसको घूमने से रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं जो सिलेंड्रिकल कोर होता है इसको एक सस्पेंशन वायर से जोड़ देते हैं यहाँ पर कोई एक सस्पेंशन वायर होगा यह वायर की जैसा है लेकिन इसको हम लोग एक spring के जैसे so कर सकते हैं इस तरह से कुछ है तो यह जो spring हमने दिखा रखा है basically spring नहीं है एक wire है और इसको हम लोग क्या बोलेंगे suspension wire suspension wire इसका काम क्या है जब हम लोग जब यह cylinder घूमेगा magnetic torque की वज़े से तो यह जो wire है यह twist होगा तो यह twist होगा तो फिर यह restoring torque generate करता है तो suspension wire का काम क्या है यहाँ पर एक restoring torque generate करना यह restoring torque produce करेगा जिसकी value होती है sum constant c multiplied by angular displacement theta यह इसमें restoring torque की value है जो इस suspension wire से produce होगा यहाँ पर जो हमने c लिखा हुआ है इसको बोलते हैं torsional constant c को क्या बोलना है torsional constant तो यह torsional constant multiplied by angular displacement theta यहाँ से हमें restoring torque मिल गया तो अब यहाँ पर cylinder की बात की जाए तो cylinder पर एक magnetic field से आने वाला torque है और दूसरा suspension wire की वज़े से आने वाला restoring torque है जैसे ही यह दोनों balance होंगे यह cylinder घूमना बंद कर देगा तो अगर हम लोग इन दोनों को balance करा दें तो हमें यहाँ पर क्या calculation मिलेगा magnetic moment था mu into nii है यहाँ से हम लोग value लिखेंगे magnetic torque की magnetic torque की magnetic torque जो हमें मिल रहोगा उसकी value क्या है mu b sin theta होती है generally लेकिन यहाँ पर theta से independent हो जाएगा radial magnetic field की वाज़ा से torque तो यहाँ पर torque की value हम लोग क्या लिखेंगे mu times b तो यह value आ जाएगी niab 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 यह है magnetic torque और इसके पहले हम लोगों ने क्या दिखा है suspension wire से आने वाला restoring torque दोनों को balance करा देंगे तो क्या होना चाहिए c multiplied by theta की value हमें मिल जाएगी niab यह cylinder का angular displacement theta हम लोग measure कर सकते हैं nab b divided by c multiplication में i ऐसा हम लोग इसको लिख सकते हैं तो यहां पर देखिए n number of turns in the loop है a loop का area है और b magnetic field है और c के है torsional constant तो यह जो part है यह अपने आप में एक दूसरा constant बन जाएगा इसको हम लोग k लिख सकते हैं तो यहां से हमें मिलेगा theta is equal to some constant k multiplied by i ऐसा भी लिख सकते हैं तो इसमें हम लोग यह देख सकते हैं कि theta directly proportional हो गया है current के तो अगर theta और current के बीच में हम लोग कोई graph plot करेंगे तो यह straight line बनेगा जिसके basis पे हम लोग current और theta को एक linear scale से relate कर सकते हैं इसके basis पे जो हम लोग यहां पर current को measure करने के लिए scale use करेंगे वो हमें एक linear scale बनाने में help करेगा linear scale बनाने में help करेगा linear scale में ध्यान रखना है आपको proportionality है तो उसको linear बोलेंगे safe जैसा हो हो सकता है कि जिसको मैं linear scale बोल रहा हूं उसका safe circular हो तो अगर safe circular है किसी scale का तो उसको circular नहीं बोलना है वो linear scale ही है तो अब जैसे यहां पर क्या था यह cylinder था अपने पास magnetic field से जो torque मिला उससे इसने घूमना शुरू कर दिया और यह जो suspension wire है इसने इसको रोक लिया तो यह कहीं ने कहीं जाकर settle होगा अब यह जब घूम रहा होगा तो इसके लिए इसका angular displacement कितना होगा और जिसकी help से हम लोग theta को find करेंगे इसके calculation के लिए यहां पर हम लोग एक needle को जोड़ देते हैं इस तरह से एक needle को जोड़ देते हैं जो circular shape के एक scale पर इस तरह से घूम सकती है ऐसे अब यह जो circular scale है इस पर कुछ readings होंगी जैसे आज 0 से start कर लिए इस तरह कि इस तरह कि इस पर readings बनी होंगी और यह needle इसके साथ ऐसे rotate होगी और जैसा इसका rotation होगा उसके हिसाब से हम लोग angle को calculate कर सकते हैं और जब angle मिल जाएगा तो उसी की help से हम लोग वो current find कर सकते हैं जो इस coil में flow कर रहा है तो यह पूरा working principle है और construction भी है moving coil galanometer का अब इसमें कुछ चीजें हम लोग अभी और discuss कर सकते हैं जैसे यहाँ पर theta directly proportional हो गया है current के तो अब इसमें जैसे galanometer के जब हम लोग बात करते हैं तो galanometer को mainly use किया जाता है छोटे से छोटे current को measure करने के लिए या फिर detect करने के लिए कि बहुत small current है तो उसको भी galanometer measure कर पाए यह हमारी priority होती है तो अगर हम लोग galanometer को current को measure करने के point of view से देखें तो इसमें हम लोग एक term define करते हैं sensitivity of galanometer तो इसमें हम लोग देखेंगे current sensitivity current sensitivity current sensitivity इसको हम लोग लिख सकते हैं small के suffix में आई current sensitivity के आई इसका definition क्या है आप थोड़ा सा logic से भी इसको समझ सकते हैं कि ज्यादा sensitive device कौन सा होगा जो छोटे से छोटे current को measure कर ले तो इसका मतलब जो हम लोगों ने एक scale define किया है उस scale में छोटे से छोटे current को measure करने के लिए हमारे पास अगर कोई device available है तो ज्यादा sensitive है तो इसका मतलब अगर करेंट को छोटा रखना ज्यादा important है तो इसलिए sensitivity उसकी ज्यादा अच्छी होगी जिसमें किसी भी given deflection पे current छोटा हो तो यहाँ पर हम लोग current sensitivity को define करते हैं rate of change of angular displacement with respect to current d theta upon di d theta upon di इस तरह से हम लोग current sensitivity को define करेंगे और इसी के जैसे हम लोग voltage sensitivity भी define करते हैं यहाँ पर एक और term use होता है voltage sensitivity voltage sensitivity इसको हम लोग kv लिख सकते हैं और इसको कैसे define करेंगे d theta divided by dv यह दो चीजे है current sensitivity और voltage sensitivity d theta upon di तो पहले हम लोग current sensitivity की बात करते हैं तो यहाँ पर देखें हमारे पास यह थीटा है आई है d theta by di की value अगर हम लोग calculate करें तो कितना जाएगा d theta by di इसकी value हमें मिलेगी n a b upon c n a b upon c तो यह अपने आप में constant है लेकिन इसमें हम लोग यह देख सकते हैं कि अगर number of turn को हम लोग बढ़ा दें तो जो sensitivity है वो बढ़ जाएगी अगर हम लोग number of turns को बढ़ा देते हैं current sensitivity number of turns number of turns बढ़ाएंगे current sensitivity बढ़ जाएगी area बढ़ा देंगे तो भी sensitivity बढ़ जाएगी area बढ़ाने पे भी sensitivity बढ़ेगी magnetic field को बढ़ा दें तो भी sensitivity बढ़ेगी torsional constant को छोटा करना पड़ेगा torsional constant जितना छोटा होगा यह उतना जादा sensitive होगा तो यह भी हम लोग ध्यान रख सकते हैं अब यहां पर एक important point यह और आता है कि current का हिसाब तो बिल्कुल सीधा सीधा दिखता है लेकिन voltage वाले में थोड़ा सा हमें और ध्यान देना होता है और क्या ध्यान देना है कि हमने कोई current को flow कराया तो basically जो current flow हो रहा है वो इस loop में ही flow हो रहा है तो यह जो इस loop में current flow हो रहा है उसका कुछ न कुछ resistance है उस resistance के हिसाब से ही potential difference आएगा तो यहां पर देखे थोड़ा साब ध्यान देजिए कि इसमें जो voltage हम लोग लिखेंगे वो होता है current multiplied by resistance resistance of galanometer कह सकते हैं लेकिन जो resistance है वो depend करेगा किस पर इसको हम लोग लिखेंगे rho L upon A यह किस के लिए है उस wire के लिए जिससे loop बनाए गया है wire of loop तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना है तो यह इतनी चीजें ध्यान रखें अब इसमें कई बार क्या होता है जैसे suppose करें कि इसमें कई बार ऐसा question बनता है कि वह हमने current sensitivity को बढ़ाने के लिए number of turns को बढ़ा दिया मानंगि ये current sensitivity को मैं दोगुना करना चाहता हूँ तो मैंने number of turns को दोगुना कर दिया तो current sensitivity डबल हो जाएगी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ऐसा करके अगर हमने current sensitivity को डबल कर दिया तो क्या voltage sensitivity भी डबल हो जाएगी तो यहाँ पर हमें careful रहना होगा कि अगर हमने number of turns को बढ़ा के current sensitivity को बढ़ाया है तो voltage sensitivity पे उसी ratio में फरक पड़ेगा ऐसा कोई जरूरी नहीं है तो जैसे एक example मैं यही ले लेता हूँ कि suppose कि number of turns को हमने दोगुना कर दिया तो current sensitivity डबल हो गई voltage में क्या होगा कि अगर हमने number of turns को दोगुना कर दिया तो जो resistance है loop का वो भी दोगुना हो जाएगा क्योंकि अब हमने दोगुना wire यूज कर लिया loop में तो अगर हमने दोगुना resistance यूज कर लिया तो जो voltage है वो डबल हो गया voltage डबल हो गया और voltage कहाएगा denominator में आएगा तो जिसे पहले current तो double नहीं हो था लेकिन voltage double हो गया तो voltage double होने से जो दोगना होना चाहिए था sensitivity को दोगना होके और फिर आधा हो जाएगा तो इस तरह से sensitivity पे कोई effect नहीं आएगा तो यह हम लोग ध्यान रख सकते हैं अगर हमें voltage sensitivity बढ़ाना है तो number of turns को change करके voltage sensitivity बढ़ाना यह कोई सही नहीं है तो इतना ध्यान रखते हैं अब चलिए इसमें हम लोग देखते हैं कुछ और चीज़े एक दो point इसमें हम लोग और जोड़ सकते हैं जैसे suppose करिए कि यहाँ पर हम लोगों ने जो scale draw किया है यह scale बनाया है तो इस scale का कुछ least count भी हो सकता है और यह current कितने angle पर एक maximum deflection दे वो galometer की range हो जाती है यह सब चीज़ें भी हम लोग इसमें discuss कर सकते हैं तो वो smallest current जिस पे full scale deflection आजा है उसको हम लोग क्या बोलते है range of galometer current range of galometer जो सबसे छोटा current यह read कर सकता है वो होता इसका least count तो इन चीज़ों का ध्यान और रखे हैं अब आप एक बार हम लोग देखते हैं जही में में इस बार January attempt में कुछ questions पूछे गए हैं तो एक दो example लेते हैं जैसे एक example मैंने यहां consider किया है for a moving coil galometer the deflection in the coil is 0.05 radian जहां दीजेगा 0.05 radian for a moving coil galometer the deflection in the coil is 0.05 radian when a current of 10 milliampere is passed through it if the torsional constant of this suspension wire is 4 into 10 to the power minus 5 newton meter per radian the magnetic field is 0.01 tesla and the number of turns in the coil is 200 the area of each turn in centimeter square is तो यह सीदे सी देखदा हम formula पर question पूछे लिया गया है इसको अगर हम लोग solve करना चाहें तो देखिए क्या क्या information हमें दिया हुआ है वो note कर लेते हैं इसमें solution में हमें theta दिया हुआ है 0.05 radian इसके बाद torsional constant दिया है c 4 into 10 to the power minus 5 newton meter per radian इन दोनों की help से हम लोग torque calculate कर सकते हैं जो की suspension wire से produce किया गया होगा c multiplied by theta c into theta 0.05 into 4 into 10 to the power minus 5 तो यह value आ जाएगी 2 into 10 to the power minus 6 Newton meters में तो यह हमने restoring torque यहाँ पर calculate किया अब यह जो restoring torque है यह balance किससे होगा जो magnetic field से आने वाला torque है उसी से balance होना चाहिए magnetic field से आने वाला torque किया है भई एन आई ए बी यहाँ पर देखें number of tons दिये गया है 200 current बोला गया है 10 milliampere milliampere है तो 10 to the power minus 3 area हमें calculate करना है और magnetic field दिया है 0.01 tesla तो यह इसमें torque है magnetic field से और यह torque किससे balance हो जाना चाहिए था इस suspension wire के restoring torque से तो यहाँ पर इसको हम लोग 2 multiplied by 10 to the power minus 6 से equate कराके check कर लेते हैं कि answer आना चाहिए इससे हमारा जो answer आएगा वो meter square में आएगा ध्यान दीजेगा क्योंकि अभी हमने सारा calculation SI unit में किया है लेकिन problem में हमसे centimeter square में पूछा गया है तो अभी हम लोग देख लेते हैं क्या answer आता है फिर इसके बाद decide करते हैं यहाँ 10 to the power minus 6 है तो इधर देखिए 10 to the power minus 3 10 to the power minus 2 और 10 यह सम्मिल के कितना हो जाएगा sorry 10 to the power minus 3 10 to the power minus 2 इन दोनों कौम ने multiply किया 10 to the power minus 5 यह हो गया 10 to the power minus 4 और इसको भी cancel कर लेते हैं 10 to the power minus 2 10 to the power minus 2 यहाँ पर जब हम लोग divide करेंगे तो इधर आ जाएगा 10 to the power minus 4 और यह वाला 2 और यह वाला 2 भी cancel हो गया तो बचा कितना A की value सीधे सीधे आ गई है 10 to the power minus 4 meter square इसको अगर हम लोग centimeter square में convert करते हैं तो यह value आ जाएगी 1.0 centimeter square तो यही अपना required answer है ध्यान दीजिएगा यही अपना required answer है तो एक बार देखते हैं ऐसा कोई option दिया है या नहीं तो बिल्कुल यह second option दिया गया है 25th January 2023 यह evening वाले shift में पूछा गया moving coil galometer पे बिल्कुल formula पे based simple सा question है तो इस तरह के questions आप लोग कोशिस करिये के ज्यादा ज्यादा solve हो जाए और पूरी theory हमने यह आपर बता दी है moving coil galometer की एक example और ले लेते हैं जो 31st January 2023 को ही पूछा गया है shift 2 में यहाँ पर देखें क्या दिया the number of turns of the coil of a moving coil galometer is increased in order to increase ध्यान देजे number of turns of the coil of moving coil galometer is increased in order to increase current sensitivity by 50% number of turns को आपने बढ़ा दिया current sensitivity को 50% बढ़ाने के लिए the percentage change पूछा क्या है percentage change in voltage sensitivity of galometer will be तो यह exactly वैसा ही है जैसा अभी हम लोग थोड़ देर पहले बात कर रहे थे तो यहाँ पर क्या है जैसे suppose करिए कि हमने current sensitivity के लिए calculation लिखा हुआ था d theta upon di voltage sensitivity के लिए हमने calculation लिखा हुआ है d theta upon dv तो current sensitivity के लिए हमने number of turns को बढ़ा दिया यह वाली जो value आए थी इसकी value क्या थी n a b by c इस तरह से था तो जिस ratio में हमने number of turns को बढ़ाया उसी ratio में current sensitivity बढ़ेगा तो अगर हमने current sensitivity को 50% increase कर दिया तो इसका मतलब यह है कि हमने number of turns को भी 50% क्या किया है increase किया है number of turns को भी 50% increase किया है लेकिन अब इसमें दिक्कत क्या है कि number of turns को अगर हमने 50% बढ़ाया तो इसके साथ जो voltage है वो भी 50% increase हो चुका होगा वो भी क्या होगा 50% increase कर चुका होगा कैसे increase कर चुका होगा क्योंकि 50% number of turns हमने बढ़ाया तो resistance को भी तो हमने 50% बढ़ा दिया resistance भी क्या होगा है 50% बढ़ गया तो voltage जितना पहले measure करना चाहिए था अब उसका डेलगुना voltage वो measure कर पाएगा किसी given diffraction पे तो जितना हमने इसमें sensitivity को बढ़ाना चाहिए उसी ratio में हाँ पर resistance भी बढ़ गया इसलिए voltage में कोई sensitivity add नहीं होगी voltage में हम लोग देखेंगे तो voltage sensitivity में कोई effect नहीं आएगा तो इस बात का हम लोग यहाँ ध्यान रख सकते हैं क्योंकि number of turns बढ़ाने से जो एंगल होगा वो तो बढ़ेगा 1.5 times हो किया रहा है कि जैसे हमने number of turns को 1.5 times बढ़ा दिया current को हमने fix रखा number of turns को हमने क्या क्या 1.5 times बढ़ा दिया तो number of turns को 1.5 times बढ़ाएंगे तो torque भी 1.5 times बढ़ जाएगा तो जो d theta था वो 1.5 times बढ़ चुका था किसकी वज़े से number of turns बढ़ाने से लेकिन voltage के साथ क्या हुआ कि यह d theta तो increase हुआ ही है 1.5 times लेकिन यह voltage भी तो अपने आप में 1.5 times बढ़ गया ना इसलिए voltage sensitivity पे आप देख सकते हैं कोई change नहीं आया जितना पहले था उतना ही अभी भी है जबकि current में 1.5 times current sensitivity बढ़ चुकी है तो इस वीडियो में इतना ही अभी हम लोग इस तरह के और वीडियो लेके आएंगे और instrument पे काफी सारी चीज़ें discuss करने के लिए one by one सारा discuss करेंगे तब तक के लिए bye bye everyone take care और अच्छे से पढ़ाई करिया